पहली पहली बार मोदिये, दिल गया हार मोदिये। आजकल हमको अगर किसी को भी हंसाना हो तो हम कह देते हैं मोदी जी बहुत अच्छा आदमी है। अगर जोर से नहीं हंसा तो हम कह देते हैं कि मोदी जी सबसे सच्चा आदमी है। खुद प्रधानमंत्री के बगल में जब वो भाषण दे रहे होते हैं तो एक आदमी खड़ा होता है एसपीजी का ऐसे करके, तो वो कहता होगा कितना बड़ा झूठा है यार। जब हम मोदी जी पे सवाल पूछते हैं तो कहते हैं कि मोदी जी का विरोध करने के अलावा आपके पास कोई काम नहीं है। हम बोले हम इतना निकम्मा हैं कि एक निकम्मा प्रधानमंत्री का विरोध करने का अपने आप अपना काम समझे हम। अरे कोई जन्मजात मोदी विरोधी थोड़ी हम पैदा हुए थे, उनका विरोध करने में मजा थोड़ी आता है। सोच है उनका कि गटर में उतरने से आध्यात्मिक सुख मिलता है। गजब का प्रधानमंत्री हो यार, तुमको टेंडर कब मिला बे? कब बोले राम जी? बताओ हमको, कौन सा तुमको फैक्स आया है कि हमको बड़ा तकलीफ हो रहा है, हमारा घर बना दो। टीवी पे जो सीरियल आता था, अगले जन्म मोहे बिटिया ही कीजो, उसको बदल करके ये कहना चाहिए कि अगली जन्म मोहे गैया ही कीजो, क्योंकि ये स्किल इंडिया स्किल इंडिया नहीं है, इसका एस साइलेंट है, यह है एक्चुअली किल इंडिया। ये पक्ष और विपक्ष की लड़ाई नहीं है, ये MODI versus we the people of India की लड़ाई है। इस बात को आप समझ लीजिए। अपने इर्द गिर्द जो चीजें हो रही है उस पर आप सोचिए और मान लीजिए, मैं नहीं कहता हूं कि मोदी जी की बात को आप मत मानिए, क्या अद्भुत आदमी है। देखिए आप लोग हंस दिए। आजकल हमको अगर किसी को भी हंसाना हो तो हम कह देते हैं मोदी जी बहुत अच्छा आदमी है। अगर जोर से नहीं हंसा तो हम कह देते हैं कि मोदी जी सबसे सच्चा आदमी है। यूनिवर्सल ट्रूथ टाइप का हो गया है, मोदी जी कभी सच नहीं बोल सकते हैं। ये यूनिवर्सल जैसे होता है ना, यूनिवर्सल ट्रूथ, मोदी जी के लिए हम एक शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं, यूनिवर्सल लाई। मोदी जी बहुत बढ़िया आदमी है, और जैसा भी आप सोच लीजिए, हमको कोई दिक्कत नहीं है। तो मोदी जी कहते हैं कि हमको विपक्ष काम नहीं करने दे रहा है। बताइए, छप्पन इंच का सीना, जिधर देखिए उधर ही भाजपा की सरकार, मतलब जिधर नजर उठाइएगा उधर भाजपा की सरकार है, तब भी विपक्ष काम नहीं करने दे रहा है। इस पे आपको विश्वास होता है? यह है प्रोपेगेंडा। स्वाभाविक रूप से इस मंच पे जो लोग बैठे हुए हैं वो कहेंगे कि मोदी जी बढ़िया आदमी नहीं है, क्योंकि ये उनके विरोधी हैं।
आप तो जनता है ना, आप जनता है ना, मत मानिए इनकी बात, इनकी अपनी राजनीति है, छोड़ दीजिए एक मिनट के लिए। वैसे भी आजकल जानते हैं पॉलिटिकल होना कूल बात नहीं है। My views are apolitical, my dear. If your views are apolitical then you will not understand कि आपको बीटेक करने के बाद नौकरी क्यों नहीं मिल रही है। यह तो आपको सोचना पड़ेगा। और सामने से आदमी जिसको आप प्रधानमंत्री कहते हैं वो सामने से झूठ बोल रहा है और आपको कह रहा है कि पकौड़ा बेचना रोजगार है। आप लिखिए my views are not political, apolitical, ये सवाल समझ में नहीं आएगा। इनको एक मिनट के लिए छोड़िए, आप अपने दिल पे हाथ रख करके हमको बताइए कि आपका अच्छा दिन आ गया, तब आप कैसे कहते हैं कि मोदी जी बढ़िया आदमी हैं? और जब हम मोदी जी पे सवाल पूछते हैं तो कहते हैं कि मोदी जी का विरोध करने के अलावा आपके पास कोई काम नहीं है। हम बोले हम इतना निकम्मा हैं कि एक निकम्मा प्रधानमंत्री का विरोध करने का अपने आप अपना काम समझे हम। ये हमारा काम नहीं है और ना मैं ये काम कर रहा हूं। हम लोगों को एक बात समझनी होगी कि हमारे इर्द गिर्द जो चीजें हो रही हैं वो अपने आप नहीं हो रहा है, उसके पीछे एक कारण है। हर कारण का एक परिणाम होता है, हर परिणाम का एक कारण होता है। उस बात को जब आप समझेंगे तो आप भी मेरी तरह परेशान हो जाएंगे। आपको सोच सोच करके आश्चर्य लगेगा कि इस देश में हो क्या रहा है और क्यों हो रहा है। जब आप इस बात पे विचार करेंगे कि इस देश में संविधान खतरे में कैसे है, तो आपको यह सच चारों तरफ दिखने लगेगा। और मैं साधारण उदाहरण से आपको एक बात बता देता हूं। हाथ आगे करके जिस संविधान की प्रस्तावना को, उद्देशिका को आपने पढ़ा है, उसके शब्द पे आपने कभी गौर फरमाया है? उसके शब्द क्या कहते हैं? उसके शब्द कहते हैं हम भारत के लोग। समाज में क्या होता है? महार है, मातंग है, दलित है, ओबीसी है, धनगर है, मराठा है, ब्राह्मण है, चितपावन है, मैथिल है, बिहारी है, मराठी है। क्या होता है? उद्देशिका क्या कहती है? We the people of India, हम भारत के लोग। फिर भी आपको लगता है कि संविधान खतरे में नहीं है। और संविधान की उसी प्रस्तावना के मूल्य क्या हैं कि आप चाहे हिंदू हो या मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई हो, बुद्धिस्ट हो या जैनी हो, या आप किसी धर्म को नहीं मानते हो, लेकिन आपका अधिकार किसी और दूसरे भारतीय के अधिकार के बराबर है। यह आपको आपका संविधान अधिकार देता है।
महिला हो कि पुरुष हो, काला है कि गोरा हो, मोटा हो कि पतला हो, हमारा वोट बराबर है। ये अधिकार आपको आपका संविधान देता है। और पिछले पिछले सालों में इस देश में क्या हुआ है उस पर गौर फरमाना जरूरी है। जिस उत्तर प्रदेश का हम लोग अभी जिक्र कर रहे हैं, जिस उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं अजय सिंह बिष्ट, यही है ना? अब कहते क्या हैं अपने आप को? तो जो अपना नाम बदल लिया हो उसको शहर का नाम बदलने में मजा आएगा कि नहीं आएगा? बहुत स्वाभाविक बात है। जिसको अपने ही नाम पे भरोसा नहीं है उसको फिरोजाबाद, फैजाबाद, उस पर क्या भरोसा रहेगा? नया शहर नहीं बनाना है। जनसंख्या बढ़ गई लगातार, हमारे सारे शहर जनसंख्या बढ़ने के चलते विस्फोट होने की कगार पे हैं। मुंबई में दूरी जो है किलोमीटर में नहीं मापी जाती है। मुझे सुनकर के आश्चर्य हुआ। अरे माहिम जाएंगे कितना देर लगेगा? एक घंटा। बोले कितना किलोमीटर? बोला एक घंटा लगेगा। हम बोले कितना किलोमीटर? बोला किलोमीटर अब नहीं चलता मुंबई में। क्यों? बोला दो किलोमीटर जाने में भी दो घंटा लग सकता है। यह आपका सच है। आप नागपुर में जब रह रहे हैं तो आपके इर्द गिर्द क्या हो रहा है इसको आप देख रहे हैं और आप देख सकते हैं। ये पानी का बोतल यहां रखा हुआ है। मेरी दादी कुछ दिन पहले मर गई और मैं दिल्ली जब आया था तो लोगों ने कहा कि पानी खरीदना पड़ेगा। मुझे लगा कि मेरे पांव के नीचे से जमीन खिसक गई है। पानी खरीदने की चीज है, पानी भी खरीद करके पीना पड़ेगा। ये सुन करके दो तीन घंटे तक मैं शौक में रहा और मैं वापस जब घर गया तो अपनी दादी को बताया नहीं कि पानी लोग खरीद करके पीते हैं, वरना दादी उसी वक्त हार्ट अटैक से मर जाती है। मेरी दादी को कोई कह देता कि एक दिन ऐसा आएगा कि पानी बंद बोतल में बिकेगा तो आप मानेंगे? बिल्कुल आप नहीं मानते। लेकिन आज आपका सच है, जिस सच को आप रोज झेलते हैं। आपको पता है दिल्ली में नई चीज क्या हुई है? दिल्ली में हवा भी बोतल में आने लगा है। और यह भी सच है, हर घर में जो है धीरे धीरे लोग एयर प्यूरिफायर लगा रहे हैं, हवा भी बिक रहा है। और ये सब कुछ हो जाएगा और आपकी संसद नहीं बिकेगी और आपका लोकतंत्र नहीं बिकेगा। किस मुगालते में हैं आप?
जिस दिन जिस दिन उन्होंने जात के नाम पे आपकी वोट खरीदी थी, उस दिन ही उन्होंने संविधान और लोकतंत्र का सौदा कर लिया था। और आज मैं आपको एक सच बताता हूं, संविधान आपको अधिकार देता है ना कि इस देश का कोई भी नागरिक चुनाव लड़ सकता है। संविधान आपको यह अधिकार देता है ना कि अंबानी के बेटा का वोट और एक जीता जूता सिलने वाले इंसान के बेटे का वोट बराबर होगा। यह संविधान आपको हक देता है कि नहीं देता है? क्या एक जूता सिलने वाला का बेटा चुनाव लड़ सकता है? वार्ड पार्षदी का चुनाव लड़के के दिखा दीजिए हमको। नॉमिनेशन फॉर्म लेने जाइएगा ना, यही लोकतंत्र के रक्षक सब आपका पैर तोड़ देंगे। यह है लोकतंत्र की स्थिति। और फिर भी कहते हैं कि हमारा देश और संविधान खतरे में नहीं है। पांच सौ रुपए लेकर के किसी को वोट करके हम अपनी जिम्मेदारी से भूल जाते हैं, और वो पांच सौ रुपए दे करके आपका हजारों करोड़ रुपए आप अपने, अपने दोस्त को दे करके देश से भगा देता है। इस संबंध को समझिए कि नीरव मोदी Narendra modi के पीछे क्यों खड़ा है। नीरव मोदी Narendra modi के पीछे इसलिए खड़ा है कि नीरव मोदी Narendra modi को एक अवतार की तरह आपके सामने प्रस्तुत करेगा। एक अवतार है, वो इंसान नहीं है, अवतार है। और आप उस झांसे में फंस जाएंगे और हमारी हालत ऐसी होगी, शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, भूल से उसमें फंसना नहीं। अभी भी कुछ लोग जनधन योजना में जाकर के खाता में चेक करते हैं पंद्रह लाख आया कि नहीं आया। ए भाई साहब, अरे आपके नल में पानी नहीं आता है, आपके अच्छे दिन कहां से आएंगे? आपके पड़ोस में साफ सफाई नहीं होती है, आपके खाते में पंद्रह लाख रुपए कहां से आएंगे? फिर भी एक सपना था, है? पहली पहली बार मोदिये, दिल गया हार मोदिये। होता है, कोई चीज अगर आपके सामने इस तरह से बेची जाएगी तो आप खरीद ही लेंगे। हम भी खरीद लिए। और हमसे भी बुरा हाल किनका हुआ, जो 2014 में पहली बार वोट दिए और पहली ही बार प्रधानमंत्री Narendra modi को अपना वोट दे दिए, क्योंकि 545 सीट पे तो चुनाव हुआ नहीं था। 545 सीट पे मोदी जी अकेले लड़ रहे थे। तभी तो टीवी स्टूडियो में चार पत्रकार बैठ जाते हैं और कहते हैं राहुल गांधी नहीं तो कौन, Narendra modi नहीं तो कौन। अरे यहां संविधान हम पढ़े हैं, उसकी प्रस्तावना पढ़े हैं, उसमें लिखा हुआ है we the people of India, और ये कह रहा है राहुल गांधी नहीं तो कौन। ये आपके दिमाग को डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का गेम बना दिया है।
अब जबकि समझ लीजिए, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो गेम होता है उसमें जीतने के लिए भी पैसा मिलता है और हारने के लिए भी पैसा मिलता है। रेफरी को भी पैसा मिलता है और जो उसके समर्थक होते हैं, जो रोते हैं, रोने के लिए भी पैसा मिलता है और हंसने के लिए भी पैसा मिलता है। इस तरह से वो गेम सेट है। और ये जो राजनीति का गेम सेट किया गया है उसमें हम लोग मूक दर्शक बनकर के इसको देख रहे हैं। याद रखिएगा, यही गलती किसी जमाने में हमारे देश के नागरिकों ने की थी। जब राजे राजवाड़े आपस में लड़ रहे थे तो उनको लगा कि यह राजे राजवाड़ों की लड़ाई है, इसमें जनता का क्या लेना देना है। आज भी हमारे कुछ मित्रों को लगता है कि यह पक्ष और विपक्ष की लड़ाई है, ये कांग्रेस और BJP की लड़ाई है, ये राइट और लेफ्ट की लड़ाई है, हमको इसमें क्या लेना देना है। याद रखिएगा, ये पक्ष और विपक्ष की लड़ाई नहीं है, ये MODI versus we the people of India की लड़ाई है। इस बात को आप समझ लीजिए। और ये जो we the people of India हैं, उनके जो सवालात हैं, उनके जो मुद्दे हैं, उन मुद्दों को किस तरीके से गुमराह किया जाता है और कौन सा नेक्सस, कौन सा गठजोड़ इस देश के लोकतंत्र को गिरवी रख करके इस देश की संविधान को जला देना चाहता है, मिटा देना चाहता है, इस साजिश को आपको समझना पड़ेगा। नीरव मोदी पैसा लगाए Narendra modi पे, Narendra modi कहे कि चल उड़ जा पंछी, जीत करके आए, फोटो खिंचाए और गायब। कितना रुपया लेकर के गए? पैंतीस हजार करोड़। और आपको पता है, हमारे आपके जैसा एक फेलो इंडियन सिटीजन जिसको भारतीय होने का अधिकार है, क्योंकि वो भी इसी ज्योग्राफी में पैदा हुआ है, इस हवा में सिर्फ ब्राह्मण का सांस नहीं घुला हुआ है, दलितों का भी हवा है, उसका भी सांस घुला हुआ है। सांस लेते वक्त बोलते हैं कि ब्राह्मण सांस लेकर के छोड़ा है तो हम नहीं लेंगे, दलित सांस लेकर के छोड़ा है तो हम नहीं लेंगे। और प्रदूषण जब फैलेगी तो एयर प्यूरिफायर खरीद रहे हैं ना, हैं? तो सब खरीद रहे हैं ना। ऐसा कह रहा है कि दलित का फेफड़ा खराब कर देंगे और ब्राह्मण का फेफड़ा खराब नहीं करेंगे। यह है बेसिक इशूज, और इस बेसिक इशूज पे इस देश का यूथ चर्चा करे, इस पे बात हो, देश के भीतर एक कैसे बेहतरीन ब्लूप्रिंट तैयार किया जाए इस देश को आगे बढ़ाने के लिए, उस बहस को भटका देने की साजिश चल रही है। और ये गठजोड़ ये है कि पैसा खर्च करेंगे नीरव मोदी के ऊपर सरकार, और सरकार पैसा लेंगे किससे? आपसे।
ये मत समझिए कि कोई नेता अपने बाबूजी के घर से किसी पूंजीपति का कर्जा माफ करता है या उसको पैसा देता है, आपका पैसा है। और यह उदाहरण मैं आपको समझाता हूं। कौन बनेगा करोड़पति में जब आप एसएमएस करते हैं तो तीन रुपया कटता है, कटता है कि नहीं कटता है? सही हिसाब है, मेरा हिसाब ठीक है। तो एक करोड़ आदमी अगर एसएमएस किया हो तो कितना रुपया हुआ? तीन करोड़। तो तीन करोड़ में से एक करोड़ दे देंगे किसी को तो क्या फर्क पड़ता है? बिजनेस समझ में नहीं आता है। यह है बिजनेस दोस्त। इस देश में प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि हमने जनधन खाते खुलवाए, बहुत बढ़िया, बजाओ ताली। और खाते जब खुलवाए तो पांच पांच सौ रुपया आपसे डलवाए। और देश का पॉपुलेशन प्रधानमंत्री हमेशा बोलते रहते हैं, क्या कहते हैं? सवा सौ करोड़। अरे सवा सौ करोड़ में से पचास करोड़ भी यदि खाता खुला तो पचास करोड़ गुना पांच, पांच, पांच सौ रुपया कितना हुआ? जोड़ते रहिए, सुनना डालते रहिए। और एनपीए किसका माफ किया गया? किसका कर्जा माफ किया गया? किसान का। किसका माफ किया गया? अंबानी जी का। कितना कर्जा माफ हुआ है सोच के बताइए। उसका फिगर आपको पता है? आपको घर में जितना कमरा होगा सब में भी रखिएगा तब भी जो है बाहर रह जाएगा। तीन लाख सोलह हजार पांच सौ करोड़ रुपया कर्जा माफ किया गया है। और तीन लाख रुपया मोदी जी किससे मांग रहे हैं? आरबीआई से। और नहीं दिया तो पटेल जी को क्या बोले? Okay tata bye bye sayonara. तीन लाख करोड़। और तीन लाख करोड़ का एक और रहस्य और तिलिस्म है, उसको भी समझ लीजिए। जब नोटबंदी की गई तब प्रधानमंत्री ने लाल किले से कहा, बेहतरीन झूठ बोलते हैं लेकिन सामने से देखिएगा ना, आपका दिल कहेगा कि कुछ भी हो इस बंदे को तो झूठ बोलने के लिए ऑस्कर मिलना चाहिए। माइक पे खड़ा होकर के उन्होंने कहा कि नोटबंदी के बाद तीन लाख करोड़ रुपया काला धन वापस आया है। तो तीन लाख करोड़ अगर काला धन वापस आया है, लॉजिक लगाइएगा, हम मोदी जी का विरोध नहीं कर रहे हैं, अपना तर्क इस्तेमाल कीजिएगा। तो मेट्रो बनाने के लिए एक लाख करोड़ जापान से कर्जा लेने की जरूरत है? सोचिए ना सर, सोचिए, समझ में आ जाएगा। अरे कोई जन्मजात मोदी विरोधी थोड़ी हम पैदा हुए थे, उनका विरोध करने में मजा थोड़ी आता है। It's bad job, it's not a good job.
क्यों करना पड़ रहा है? इसलिए करना पड़ रहा है कि बाप दादे ने जो पेड़ लगाए थे उसका मजा हमने लिया। इस देश में यदि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का संविधान नहीं होता तो इस देश में पब्लिक एजुकेशन पे पैसा खर्च नहीं होता और पब्लिक एजुकेशन के भीतर एक ही बेंच पे ब्राह्मण और दलित का बच्चा एक साथ बैठ करके पढ़ाई नहीं कर रहा होता। यह है संविधान की ताकत। यह संविधान किसी एक जाति, किसी एक धर्म के लिए नहीं है। यह संविधान इस देश के लिए है और देश देश के लोगों से बनता है तो लोगों के हक और अधिकार के लिए है, न्याय और बराबरी के लिए है।